दोस्तों नमस्कार मैं सूरसिंग स्रीन इवास्टी से स्वागत करता हूँ आपका इस नए वीडियो में दोस्तों हमारे पास जो भी नहीं चाय आती है उसका मैं टी टेस्टिंग आप लोग को दिखाता हूँ तो हमारे गोडाउन स्टॉक में कुछ नहीं चाय आइड हुई है उनका मैं आज आप लोगों को टी टेस्टिंग दिखा देता हूँ दोस्तों तो बारी बारी से सुरू करते हैं लो तो सबसे पहले चाय दोस्तों मैं देख पा रहा हूँ लार सिंगा का बीपी है वोके इनव फूजक बराइडर इनफूजक दोस्तों बहुत अच्छा चाहिए और विस सामने इसकाली कि लिकर भी अच्छा है उसके बाद बरुआ पारा बीपी यह बहुत ही है लो चाहे होती है 116 में दोस्तों यह भी पूरा ब्लैक इस में बहुत अच्छा जलासा कहेंगे नाम मात्र का ब्राउन इस बाकर पॉल्मोस्ट ब्लैकेश इंफ्यूजन भी इसका ठीक ठाक है लीकर लीकर भी अच्छा है दोस्तों कलर आया है लीकर में उसके बाद आगे बढ़े अच्छा लीकर है इसका भी उसके बाद तेलाई जान का भी पी है दोस्तों 138 करेट यह थोड़ा दोस्तों ब्राउनिश में है काफी हद तक कहेंगे और यह ब्लेंडेट जैसा है बीपी वन है होके दोस्तों 580 भी है और इसका इंफ्यूजन ब्राइटर है लीकर भी अच् डूसम्योरान जो चैर था लार जन्चाउ का भी पी कैसेया पन दोस्तों कड़क ब्ड़क बहुत ज्यादा इसमें बहुत अच्छी चैल को न चेedel की का बद Hem पारा का फिर से बीपी है इन्वाइस अलग है 914 इन्वाइस है यह थोड़ा ठीक है दोस्तों थोड़ा सा स्ट्रॉंग है और हलका सा स्मोकी ने सारा इसमें उसके बाद तेलाई जान का बीपी हम यह भी दोस्तों स्ट्रॉंग चाहे अब बारी बारी सम लोग दूट डाल लेते हैं दूट डालने बाद देखते हैं कि इस सीजन में जुचा है आफ्टर मिल्क कैसा कलर दे रही है गोल्डेन टोन है या रिडिश है सारा में पता लगिए जी हां तेलाई जैन का बहुत अब दोस्तों आफ्टर मिल्क में टेस्ट करता हूं कि बहुत अच्छा स्ट्रॉंग चाहे दोस्तों लासिंगा की बहुत बढ़िया चाहे उसका फिर से बर्वा पारा का बीपी है यहां इस्मोकिनेस अप्टर मिल्क थोड़ा कम हुआ है उसके बाद फिर से बर्वा पारा का बीपी इन वह दूसरा है यह ठीक है दोस्तों इसमें ज्यादा स्मोकिनेस नहीं है धुमे जैसा टेस्ट नहीं है उसके बाद तेलाई जैन का बीपी यह ठीक है दोस्तों श्ट्रॉंग चाहे एक स्वाद भी आराज में फ्लेवर है गार्डिन का तो दोस्तों यह चाहे है इसका आप सैंपल भी मगा सकते हैं और डारेक्ट ओडर भी दे सकते हैं ओके दोस्तों नमस्कार प्राज का प्डा है